नमस्कार, आप देख रहे हैं Darsh News, मैं प्रीति दयाल आपके साथ। बिहार के बाहुबली नेता और पूर्व विधायक anant singh को पटना की एमपी एमएलए स्पेशल कोर्ट से राहत मिली है। अदालत ने anant singh को 20 साल पुराने गोलीबारी के एक मामले में बरी कर दिया है। अदालत के मुताबिक इस केस में उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं पाए गए, इसलिए उनके ऊपर लगे आरोपों से उन्हें मुक्त किया गया है। बता दें कि anant singh फिलहाल पटना की बेऊर जेल में बंद है। उन्हें आर्म्स एक्ट के मामले में पिछले साल 10 साल की सजा सुनाई थी। इसके बाद उनकी विधायकी भी चली गई थी। जानकारी के मुताबिक सांसदों विधायकों के मामलों की सुनवाई के लिए गठित विशेष अदालत ने हत्या के प्रयास और सरकारी कार्य में बाधा डालने के एक मामले में पूर्व विधायक anant singh को साक्ष्य के अभाव में बरी कर दिया है। विशेष न्यायाधीश विनय प्रकाश तिवारी ने सुनवाई के बाद सोमवार को anant singh के खिलाफ कोई सबूत नहीं पाते हुए उन्हें बरी करने का फैसला सुनाया। बता दें कि यह मामला 28 फरवरी 2003 का है। पीरबहोर थाना क्षेत्र स्थित महेंद्रू घाट रेलवे कार्यालय में निविदा को लेकर दो पक्षों में गोलीबारी हुई थी। इसकी प्राथमिकी पीरबहोर थाना में दर्ज कराई गई थी। इस मामले में anant singh का नाम आया था। हालांकि उनके खिलाफ सबूत न मिलने पर अब उन्हें बरी किया गया है। गौरतलब है कि anant singh को आर्म्स एक्ट में जेल में सजा काट रहे हैं। मोकामा से पूर्व विधायक anant singh का नाम बिहार के बाहुबली नेताओं में शुमार है। उनके खिलाफ कई आपराधिक मामले दर्ज हैं। पिछले साल जून महीने में एमपी एमएलए कोर्ट ने ही 10 साल जेल में रहने की सजा सुनाई थी। anant singh के पैतृक आवास से पुलिस ने 2019 में ए के फोर्टी सेवन हैंड ग्रेनेड, कारतूस समेत अन्य हथियार बरामद हुए थे। जेल होने के बाद anant singh की विधानसभा की सदस्यता भी रद्द कर दी गई थी। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। बिहार और झारखंड से जुड़े तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहे Darsh News के साथ।